सभी को नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तैयारी अच्छी चल रही होगी। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम previous year paper SSC CGL के कर रहे हैं, Tier-1 के इंग्लिश लैंग्वेज के। चार पेपर मैं करवा चुका हूँ, आज लास्ट पेपर मैं आपको करवा रहा हूँ फिफ्थ पेपर। तो टोटल पाँच पेपर मैंने कहा था प्रीलिम्स के मैं करवा दूंगा। हालांकि एग्जामिनेशन चल रहा है, बच्चे दे के आ रहे हैं पेपर, और जिस तरीके से बच्चों का रिव्यू मिल रहा है बहुत आसान पेपर है, कोई डिफ़िकल्ट पेपर नहीं है। और ये जैसे पिछले साल पेपर आए हुए हैं इसी तरीके के क्वेश्चन ही हैं, कुछ नए पैटर्न ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहे हैं, ठीक है। बस वही है कि जो सिनोनिम, जो वर्ड है बेसिकली उसका कोई सिनोनिम उठा के दे देंगे तो नया शब्द बन गया वो वाला, तो इसका मतलब ये थोड़ी कोई नया क्वेश्चन आ गया। चीज़ें वही हैं सारी, बस घुमा के दे रहे हैं चीज़ें, घुमा के इन द सेंस कि छोटा ए नहीं बोल रहे हैं तो बड़ा ए बोल रहे हैं, समझ में आया? ए तो ए ही है ना, बस लिखने का तरीका अलग है, कैपिटल में लिख रहे हो और स्मॉल ए लिख रहे हो, ठीक है। तो अगर आपने ढंग से पढ़ा है चीज़ों को, समझ है आपकी, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, तो बहुत आसान पेपर है, ठीक है जी। तो एक बार लगा लेते हैं पांचवा सेट भी, एक बार जल्दी से देख लेते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो साथ साथ आप लोग अटैम्प्ट करते चलेंगे और इसको सॉल्व करते हैं। एब्सोलीट का, एब्सोलीट कह रहा हूँ सॉरी, ऑब्सोलीट का एंटोनिम पूछा है। तो ऑब्सोलीट का मतलब होता है आउटडेटेड, तो इसका एंटोनिम पूछा है। एंटोनिम मतलब जो आजकल हाल फिलहाल में चीज़ चल रही है, तो वो हो गया रिसेंट, है ना, क्योंकि रिमोट का मतलब तो बाहरी होता है, ये तो सिनोनिम हो गया, और इसका मतलब कठोर होता है, ठीक है। Select the correctly spelled word, pause करो वीडियो को, बताओ जल्दी से करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है। तो मैं आपको बता दूं एनकरेजमेंट जो है प्रोत्साहन, सिर्फ ये करेक्टली स्पेल्ड है, बाकी सारे गलत हैं। एम्बेरसमेंट की स्पेलिंग गलत है, E M B A double R A double S, double R A double S E M E N T, तो डबल आर आता है और डबल एस आता है इसके अंदर, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये है कॉन्शेंशियस, कॉन्शेंशियस की स्पेलिंग भी गलत है, C O N S C I E N T I O U S, conscientious कहने का मतलब मोरालिटी को बोलते हैं, ईमानदारी को बोलते हैं कॉन्शेंशियस। और कमोशन की स्पेलिंग गलत है, डबल एम आना चाहिए, कमोशन उथल पुथल को, शोरगुल को बोलते हैं, ठीक है। ये लिखे भी हुए हैं, मैं दिखा देता हूँ। ये रहा embarrassment, double R double S, conscientious और आपका कमोशन, ठीक है जी। एनकरेजमेंट सही लिखा हुआ था। अब द बी नीज का आपको अप्रोप्रिएट ईडियम बताना है, तो बीज नीज क्या है, चलिए आ जाइए। टू बी एक्सीलेंट और of an extremely high standard, कोई चीज़ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, बहुत बढ़िया है, ब्रिलियंट है, उसको हम बीज नीज कहते हैं। Have you tried this ice cream, it is the bee's knees, it really is, बहुत बढ़िया है, मतलब ये बोलना चाह रहा है। तो बहुत बढ़िया कहाँ से सेंस आ रहा है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी से आ रहा है। ये नेगेटिव वर्ड है, ये नेगेटिव है। ऑब्जर्वेंट का मतलब तो ऑब्जर्व कर रहा है, कॉशियस इंसान है, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसका जो है वो सिनोनिम जो ईडियम था, ठीक है। वन हु लोड्स और अनलोड्स शिप, सामान जो शिप से बेसिकली उतारता है चढ़ाता है उसे क्या कहते हैं? स्पिंस्टर, स्टीवडोर, रस्टिक और कैप्टन। कैप्टन तो चलाता है, स्पिंस्टर कुंवारी महिला को बोलते हैं, और स्टीवडोर होता है इसका आंसर। एक बार चेक कर लीजिए, हाँ जी स्टीवडोर होता है, ठीक है, क्योंकि स्पिंस्टर मैंने बताया ना एन अनमैरिड वुमेन है, टिपिकली एन ओल्डर वुमेन जो काफ़ी तीस पैंतीस साल एज हो गई है, पैंतीस साल शादी नहीं हुई है, अनमैरिड, ठीक है। स्टीवडोर बताया एक ऐसा इंसान जो डॉक पे होता है, लोड और अनलोड करता है सामान। और रस्टिक बेसिकली हम प्रिमिटिव चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, simple and often rough in appearance, typically of the country side, मतलब थोड़ा गांव से बिलोंग करता है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि गांव वालों को हम नेगेटिव इमेज में देख रहे हैं, मतलब कि थोड़ा सा क्या बोलें उसे, मॉडर्न नहीं है एक तरीके का, रस्टिक आप ऐसा कह सकते हैं, पुराना थोड़ा सा, ठीक है। चले, कंट्री साइड का मतलब गांव होता है ना, इसलिए मैंने गांव का एग्जांपल लिया, लेकिन गांव के कॉन्टेक्स्ट में इसे यूज़ नहीं कर। रस्टिक मतलब थोड़ा सा पुराना, हल्का सा, ठीक है जी। कभी आप इसको नेगेटिव इमेज में ले जाओ, नहीं। चलिए, नहीं कुछ बच्चे हैं यार आपने ऐसे कैसे बोल दिया। एक दिन मैं यूट्यूब की वीडियो में जनरली बोल रहा था, जनरली है ना, और उसके बाद कुछ यूपी बिहार की बात हो रही थी, उसको पता नहीं क्या सुनाई दे रहा है, मैं जनरली बोल रहा हूँ उसको जंगली सुनाई दे रहा है। नहीं तुम्हें मैं बेवकूफ़ दिखाई दे रहा हूँ, मैं ऐसे किसी को कुछ गलत बोलूँगा क्या है कि एक तो कोई कोई एग्जाम्पल था, पता नहीं क्या एग्जाम्पल था, उसके बाद मैं जनरली टर्म यूज़ कर रहा था कोई, है ना। ऐसे ही मैं उस दिन हरियाणा का एग्जाम्पल कोई ले रहा था, वहाँ पे भी मैंने जनरली यूज़ किया, उसको भी जंगली समझ रहे हैं। अरे पहले देख तो लो कि बोल क्या रहा हूँ मैं, कुछ भी एज्यूम करने लग जाते हैं, है ना। तो क्या ही बोलें, सामने क्या पीछे से भी नहीं बोलता मैं तो, सामने तो बहुत दूर की बात हो गई है। तो चलो, select the word which means the same as the given group of words. A sudden, और क्यों बोलना है, किस लिए बोलना है, तो हमारी सोच जंगली होती है, दूसरों के शब्द नहीं होते हैं। आपकी सोच ही ऐसी, आपको सुनाई वैसा दे रहा है, क्या करें, जैसी जिसकी सोच होती है उसको वैसे ही सुनाई देता है। A sudden rush of a large number of frightened people और एनिमल्स, एकदम से बहुत सारे लोग घबराए हुए हैं, भाग रहे हैं, उसको क्या बोलते हैं, स्टेम्पीड बोलते हैं, मेहम बोलते हैं, भगदड़ मच गई है, स्टेम्पीड आएगा, ठीक है, क्लियर। और ये स्केपगोट का सुना होगा आपने, बलि का बकरा होता है। स्केपगोट एक ऐसा पर्सन होता है जिसको ब्लेम किया जाता है ऐसी चीज़ के लिए जो किसी और ने किया है, मतलब किया किसी और ने, फंसी है गया, बलि का बकरा। और स्केपगोट हो गया। रिक्लूज का ऐसा इंसान जो अकेला रहता है, लोगों से कम बात करता है, रिक्लूज थोड़ा साधु संत टाइप का, ठीक है। तो स्केपगोट नहीं हो सकता रिक्लूज में। लुनेसी का मतलब पागलपन होता है, तो स्टैम्पीड होता है भगदड़ जिसे हम कहते हैं, और वही बोला है हड़बड़ाए लोगों का जो एकदम से भीड़ लग गई है, ठीक है, कि लोग भाग रहे हैं, सडन रश हो रहा है। चलें भैया आगे, चलिए अगला आपके सामने, a reward is a dash which motivates a person to achieve excellence in his field. बताओ भाई, रिवॉर्ड एक तरीके का ये है जो कि मोटिवेट करता है इंसान को कि वो अचीव करे एक्सीलेंस उसकी फील्ड के अंदर। तो पॉजिटिव वर्ड चाहिए तो रिवॉर्ड एक तरीके का रिकॉग्निशन है। रिकॉग्निशन का क्या मतलब है कि एक तरीके की एक्नॉलेजमेंट है कि अच्छा कोई चीज़ हमको मिलती है तो हमें लगता है अच्छा अब मैं और प्रोत्साहित होता हूँ उस चीज़ को देख के कि अच्छा मुझे रिवॉर्ड मिला अब मैं और अच्छा करूँगा और एक्सील करूँगा। ना कि रिवॉर्ड एक बिल्डिंग है, मॉन्यूमेंट तो बिल्डिंग होता है ना, मेमोरियल भी स्टैचू को बोलते हैं, और रिवॉर्ड एक कलेक्शन थोड़ी है, रिवॉर्ड एक रिकॉग्निशन है। रिवॉर्ड एक तरीके का रिकॉग्निशन क्यों है? क्योंकि रिवॉर्ड मिलता है तो हमें ये रिकॉग्नाइज होता है कि अच्छा मुझे और काम करना है, हम और मोटिवेट होते हैं, ठीक है। एक तरीके की एक्सेप्टेंस है, एक्नॉलेजमेंट है, ठीक है जी। चलें, क्लोज टेस्ट आ गया आपका फेवरेट टॉपिक, जल्दी से वन बाय वन पोज करके बनाइए और फिर मैं इसको डिटेल में सिखाता हूँ। पहला क्वेश्चन, दूसरा, तीसरा, चौथा ऐसे दिखाऊंगा, पोज करते चलना और बना लीजिए, फिर मैं सिखाता हूँ। चलिए शुरुआत करेंगे। चलिए आई होप आपने बना लिया होगा पूरी ईमानदारी के साथ। चलिए सीखते हैं। पूरा पढ़ लिया होगा, डिसिप्लिन के बारे में बात हो रही है। Discipline is doing any work with rules and regulation. Discipline का मतलब है किसी भी काम को रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ करना। It is dash misunderstood as a restriction to freedom. इसे कई बार मिसअंडरस्टूड किया जाता है कि ये फ्रीडम की एक रिस्ट्रिक्शन है, मतलब कि हमें आज़ादी नहीं मिल रही है, हमें चीज़ें खुल के करने से रोका जा रहा है। डिसिप्लिन को इस तरीके से मिसअंडरस्टूड किया जाता है, है ना, क्योंकि रूल्स एंड रेगुलेशन है तो आप फ्री नहीं है, तो एक तरीके से समझा जाता है कि फ्रीडम में ना रिस्ट्रिक्शन लग गई है, हम खुल के नहीं जी पा रहे हैं या डिसिप्लिन बना दिया। तो it is happily misunderstood, slowly, proudly या यूजुअली। अरे अक्सर मिसअंडरस्टूड किया जाता है, ये बोलना था, ना कि खुशी से मिसअंडरस्टूड किया जाता है, ना कि धीरे धीरे और ना कि गर्व से मिसअंडरस्टूड किया जाता है। पॉजिटिव तो चाहिए ना। यूजुअली अक्सर इसे गलत समझ लिया जाता है कि फ्रीडम पे रोक लगा दी गई है, डिसिप्लिन का मतलब ये समझ लिया जाता है। But it makes our life organise, लेकिन ऐसा नहीं है, ये हमारी ज़िंदगी को ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है। Discipline is a dash, discipline एक ये है स्टूडेंट्स के लिए और लोगों के लिए डिफरेंट प्रोफेशंस के। तो डिसिप्लिन क्या है, पॉजिटिव चीज़ होगी ना, तो वर्चू का मतलब होता है क्वालिटी, गुण है, एक एक तरीके का ट्रेट है, ट्रेट मतलब एक डिस्पोजिशन है, एक एक बिहेवियर है, करेक्टर है। ड्रीम थोड़ी है, शार्प थोड़ी है, डिसएडवांटेज और ये तो नेगेटिव वर्ड हो गया ना, ये भी नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव है। तो क्या आएगा, डिसिप्लिन एक वर्चू है स्टूडेंट्स के लिए और पीपल के लिए डिफरेंट प्रोफेशंस के। एक discipline person always dash in each and every field of life. तो डिसिप्लिन पर्सन सब्जेक्ट है, आपको यहाँ पे वर्ब चाहिए होगी और सिंगुलर वर्ब चाहिए क्योंकि पर्सन सिंगुलर है, तो सक्सीड तो प्लूरल है, फर्स्ट फॉर्म होती है ये, सक्सीड सक्सीडेड सक्सीडेड, तो ये फर्स्ट फॉर्म है। हमें सक्सीड्स चाहिए थी, वो ये लिखी हुई। सक्सेसफुल तो वैसे भी एडजेक्टिव होता है, सक्सेस आपका नाउन होता है। हमें वर्ब की रिक्वायरमेंट थी कि डिसिप्लिन पर्सन जो ऑलवेज सक्सीड करता है, कामयाब होता है each and every field of life में, तो सिंगुलर वर्ब सक्सीड्स है आपकी, ठीक है जी।
चलें, डिसिप्लिन पीपल डैश है डिसिप्लिन सोसाइटी। तो डिसिप्लिन जो लोग होते हैं वो डैश करते हैं डिसिप्लिन सोसाइटी को। फिर से सब्जेक्ट है आपका डिसिप्लिन पीपल, तो यहाँ पे आपको फिर से वर्ब चाहिए और सारा का पूरा का पूरा क्लोज टेस्ट प्रेजेंट में चल रहा है तो प्रेजेंट में चाहिए, और पीपल प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब चाहिए। तो मेक्स तो आपकी सिंगुलर हो गई है, वो तो नहीं हो सकती है, ठीक है। हैड मेड पास्ट में चलेगी, ये पास्ट में चलेगी, बचा मेक जो कि प्लूरल है और प्रेजेंट में है, इसलिए discipline people make a discipline society. एक डिसिप्लिन सोसाइटी बनाते हैं और एक पावरफुल नेशन बनाते हैं। Discipline should not be dash, should not be के बाद थर्ड फॉर्म आना चाहिए, आगे अपॉन है, फिक्स्ड प्रेपोजिशन किसके साथ आती है, इम्पोज अपॉन होता है। इम्पोज अपॉन का मतलब थोपना किसी चीज़ पे एक तरीके से। तो डिसिप्लिन को लोगों पे यूँ थोपना नहीं चाहिए कि भाई तू फॉलो कर, तू फॉलो कर, it should come from within, वो अंदर से आना चाहिए, यूँ नहीं कि आप सामने वाले के ऊपर ज़बरदस्ती का आप थोप रहे हो डिसिप्लिन। तो इम्पोज अपॉन फिक्स्ड प्रेपोजिशन होता है, तो यहाँ पे आना चाहिए। कर्ब का मतलब रोकना होता है, एडोन का मतलब सजाना होता है, और रिपोज का मतलब एक पोजिशन होती है जिसमें लेटना होता है, ठीक है, टू रेस्ट और लाई, रिपोज। तो इम्पोज अपॉन फिक्स था, उम्मीद करता हूँ कि आपने बना लिया होगा। चलिए बनाइए भाई अगला आपके सामने बारहवां क्वेश्चन Parajumble का, जल्दी से उड़ा दीजिए। बी पहला हो सकता है, बी इट विल इम्पोर्ट नहीं हो सकता, इट कौन है मुझे नहीं पता। डी पहला हो सकता है, डी में दिस विल हेल्प, ये चीज़ हेल्प करेगी, क्या चीज़ हेल्प करेगी हमें नहीं पता। सी ही पहला है, कंफर्म हो गया कि जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने अनाउंस किया है बहुत सारी फैसिलिटीज़ को बजट सेशन के अंदर, ठीक है, ये हो सकता है। अब उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद क्या आएगा, कौन से कौन से उसका पेयर है। अच्छा सी के बाद ए आ सकता है, ए ए में बोल रहा है कि they can then purchase, they कौन है भाई, सी में तो कोई प्लूरल टर्म दिया ही नहीं हुआ, तो ये दे कौन है, तो सी के बाद ए नहीं आ सकता, सी बी ए डी होगा। चलो चेक करो एक बार, बिल्कुल सही। इंडियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया फैसिलिटीज़ बजट सेशन में, और ये इंडियन गवर्नमेंट इंपोर्ट करेगी टेक्नोलॉजिकली एडवांस मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स को और प्रोवाइड देम टू एंटरप्रेन्योर्स। अच्छा ये इंस्ट्रूमेंट्स ही देम है और उसे एंटरप्रेन्योर्स को देगी, और फिर ये दे एंटरप्रेन्योर्स के लिए कि वो परचेज करेंगे देम को, फिर ये देम इंस्ट्रूमेंट्स हैं, सब्सिडाइज रेट पे करेंगे और एडिशनल लोन फैसिलिटी भी होगी, और जिससे कि क्या होगा, स्ट्रेंथन होगी, मजबूत होगी इकोनॉमिक कंडीशन एंटरप्रेन्योर की। तो सी बी ए डी, ठीक है जी। चलें चलो, तो थ्रो अ फिट क्या बनना चाहिए भाई, तो थ्रो अ फिट एक तरीके से गुस्सा करना, नेगेटिव इमोशन के लिए यूज़ होता है। टू बी वेरी शॉक्ड और एंग्री, तो नेगेटिव इमोशन यहाँ पे एक्सप्रेस एक्सट्रीम एंगर, बेहोश हो जाना, क्वेश्चन समवन अबाउट फिटनेस, किसी को वार्निंग देना अपनी हेल्थ को लेके, फेंट एंड फॉल डाउन, बेहोश हो जाना ये नहीं है, गुस्सा हो जाना ये था, ठीक है। अभी नेगेटिव रिएक्शन देना। डेरोगेटरी का एंटोनिम बताना है। डेरोगेटरी एक बैड वर्ड होता है, मतलब ऑफेंसिव वर्ड होता है एक तरीके का, डेरोगेटरी अगर कोई चीज़ है तो आपको बुरी लग गई है वो चीज़, उसका उल्टा बताना है। तो कोई चीज़ अच्छी लग गई है, अच्छी के लिए कॉम्प्लीमेंट्री होता है जो कि तारीफ़ से रिलेटेड होता है। ये बुराई से रिलेटेड है, ये तारीफ़ से। इंसल्ट तो सिनोनिम हो गया। डेप्रिशिएट का मतलब वैल्यू का कम होना, इंट्रिकेट का मतलब पेचीदा। तो बुराई और तारीफ बी आंसर होना चाहिए। एक्नॉलेजमेंट का सिनोनिम बताना है। अभी एक्नॉलेजमेंट आया था थोड़ी देर पहले, रिकॉग्निशन हो गया। सिमिलर मीनिंग बताना है, पॉजिटिव वर्ड है तो उसको बोलते हैं कंफर्मेशन, है ना। अभी हम पढ़ के आए थे, याद करो कहाँ पे पढ़ के आए थे कि रिवॉर्ड एक तरीके का कंफर्मेशन है, रिकॉग्निशन है जो कि हमें मोटिवेट करता है, एक्नॉलेजमेंट है। पॉजिटिव वर्ड चाहिए, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, इसका मतलब क्षतिपूर्ति करना, तो ये तो होगा नहीं। ठीक है भाई, चलें आगे। उसके बाद आपका those who follow a healthy routine is likely enjoying good health. क्या बताना है इसमें? ग्रामेटिकल एरर बताना है। तो जो लोग फॉलो करते हैं हेल्दी रूटीन वो एंजॉय करते हैं गुड हेल्थ। वो कौन, ये वर्ब किसकी है, सब्जेक्ट कौन है, दोज है ना भाई, प्लूरल है तो आर आना चाहिए। कौन से पार्ट में मिस्टेक है? सी पार्ट में। The government should take stringent steps against terrorist and foil their dash decision. क्या करना है? ब्लैंक में फिल बताना है। गवर्नमेंट को स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए टेररिस्ट के अगेंस्ट और रोकने चाहिए उनके ऐसे डिज़ाइन को। डिज़ाइन मतलब उनकी इंटेंशन को, उनकी सोच को, उनकी प्लानिंग को। फॉइल का मतलब रोकना। तो टेररिस्ट की कैसी डिज़ाइन होती है, टेररिस्ट की कैसी प्लानिंग होती है, परफेक्ट होती है, हेल्पफुल होती है, दयालु होती है या फिर बुरी होती है, मेलिशियस, हार्मफुल होती है ना भाई, उसको रोकना है ना, फॉइल करना है। तो बाकी सारे पॉजिटिव वर्ड थे, मेलिशियस नेगेटिव था, तो इसलिए ये नहीं आएगा। ठीक है भाई, कॉन्ड्यूसिव, हेल्पफुल, ये परफेक्ट एग्जाम्पल, और ये बोलते हैं काइंडनेस को। ठीक है, ये काइंड को बोलते हैं, benevolent person, kind person. Prodigal का सिनोनिम बताना है। प्रोडिगल पढ़ाया हुआ है मैंने, खर्चीला इंसान होता है, सिनोनिम एक्स्ट्रावेगेंट होगा। ये तुच्छ है, ये हम्बल इंसान बेसिकली विनम्र, एरोगेंट का मतलब अहंकारी, तो खर्चीला इंसान एक्स्ट्रावेगेंट है, लेविश, प्रोडिगल, एक्स्ट्रावेगेंट है ना। चलिए अगला आपके सामने, when I reach the cinema hall the movie had already begun, error बताना है। बताया हुआ मैंने आपको कि जब मैं सिनेमा हॉल पहुंचा तो मूवी पहले ही शुरू हो चुकी थी। तो ये सेकंड एक्शन है, ये फर्स्ट एक्शन है। फर्स्ट एक्शन में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, हैड तो है लेकिन सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म होती है बिगिन, बिगेन, बिगन, तो मतलब ए आंसर है। His elder sister taught him English, passive form बताना है, टोट वर्ब की सेकंड फॉर्म है, चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में, यहाँ पे है मतलब डी आंसर है। The mathematical calculation of this problem is easy than, then लिखा हुआ देन कंपैरेटिव डिग्री के लिए यूज होता है, ईजियर होना चाहिए, ये रहा ईजियर, बी आंसर है। The teacher said to me, करना क्या, इनडायरेक्ट बताना है। You have not submitted, had have submitted होगा, हैड सबमिटेड में एक तो यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, ये गया और ये गया। दूसरी बात सैड टू मी होता ना कि सैड मी, टोल्ड मी हो सकता है लेकिन सैड टू मी होता तो मतलब सी आंसर है। क्या बताना है बताओ भाई।
रिप्लेस करना है। ये फ्रेजल वर्ब वाला क्वेश्चन है, आता हो तो करना, अदरवाइज छोड़ने ऐसे क्वेश्चन, नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। No effort has been made by the Indian cricket team, कोई भी एफर्ट नहीं लगाया गया है अपनी वाइब्रेंट इमेज को वर्ल्ड कप में ये करने के लिए। तो एक फ्रेजल वर्ब होता है कैश इन ऑन, जिसका मतलब होता है to take advantage of something in order to make money. तो कोई एफर्ट नहीं लगाया गया है इंडियन क्रिकेट टीम के द्वारा कि वो अपनी वाइब्रेंट बहुत बढ़िया इमेज को कैश ऑन इन करे, मतलब उसका फ़ायदा उठाए। तो कैश ऑन इन बोल दिया, कैश इन ऑन, सॉरी, ठीक है, कैश इन ऑन, तो take advantage of something. If you are cashing in on something that means you are availing yourself of this particular thing, ठीक है। तो समझ में आया भाई, ये फ्रेजल वर्ब आते हैं तो बनाने, अदरवाइज छोड़ने, ज़बरदस्ती के इसके अंदर हाथ नहीं जमाने। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है बेटा। वेटरिनरी सही है, जानवरों का डॉक्टर होता है मेरे ख्याल से। रिहर्सल की स्पेलिंग गलत है, R E H E A R S A L, if I am not wrong, R E H E A R S, rehearsal है ना। एम्प्लॉयड में सिंगल ई होता है और सेपरेबल में यहाँ पे ए होता है, ठीक है। तो वेटरिनरी और रिहर्सल, एम्प्लॉयड और सेपरेबल, ये जानवरों का डॉक्टर होता है, सही लिखा हुआ है, ठीक है भाई। चले लास्ट क्वेश्चन है आपका Parajumble का, बड़ा आसान है। बताओ भाई, ए पहला हो सकता है इसमें दिस है, दिस इज बिकॉज, ये उसकी वजह से, किसकी वजह से है, नहीं हो सकता। दस वाला बी हो सकता है, नहीं हो सकता, दस तो कॉन्क्लूजन में यूज़ होता है। डी वाला हो सकता है, डी है ही नहीं, सी होगा कि चिल्ड्रन और टीनेजर्स जो हैं वो टेम्प्ट होते हैं जंक फूड की तरफ, मतलब खींचे चले जाते हैं फास्ट फूड की तरफ, जो बाहर का खाना होता है, चाउमीन, बर्गर, मोमो, है ना, पिज़्ज़ा, इनकी तरफ खींचे चले जाते हैं, ये हो सकता है। अब क्यों खींचे चले जाते हैं, इसका कारण दिया हुआ है ए के अंदर, क्योंकि उसका एरोमा ऐसा होता है, उसका टेस्ट उसका ऐसा होता है, फ्लेवर ऐसा होता है, वैरायटी ऐसी होती है, हम खींचे चले जाते हैं। तो पहले खींचे चले जाते हैं ये बताया, फिर क्यों खींचे चले जाते हैं ये बताया, तो ए आना चाहिए, तो सी ए ये रहा, सी ए डी बी आंसर है आपका, सी आंसर है। बताओ भाई, बहुत जल्दी निपटवा दिया पूरा पेपर। चलिए, तो आई होप आपको जो मैंने पेपर्स करवाए हैं आपको अच्छे लगे होंगे, आपने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं इसके अंदर, और आप जो भी एग्जामिनेशन आपका अगर आने वाला है तो बढ़िया तरीके से दीजिएगा, और जिन्होंने दे दिया है उन, उन्होंने तो दे ही दिया है भाई, है ना, बढ़िया से हो गया होगा। आप मेंस की अपना तैयारी करें, और मेंस की तैयारी क्या मतलब अब ये थोड़ी कि प्रीलिम्स के बाद मेंस की होती है, मेंस की तो डे वन से ही तैयारी साथ साथ ही शुरू होती है, प्री प्लस मेंस की एक साथ ही चलती है। ऐसा नहीं है कि पहले प्री निकालोगे फिर मेंस का कुछ अलग से करोगे या मेंस में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ आ जाएगी, ऐसा नहीं है, ठीक है। अभी लगाएंगे पेपर्स मेंस के, निश्चिंत रहो। अभी कुछ बच्चे सी पी ओ के कह रहे हैं लगवा देंगे भाई, कुछ बच्चे सी एच एस एल के कह रहे हैं लगवा देंगे, कुछ बैंक के भी कह रहे हैं वो भी लगवा देंगे, सारे पेपर्स लगवा देंगे। पेपर्स ही पेपर सोच रहे हैं हम लोग, क्योंकि आप लोग डिमांड कर रहे हैं। बाकी कुछ और भी प्लानिंग मैं कर रहा हूँ वीडियोस की, तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल में जुड़े रहिए, Tarun Grover english, मॉर्निंग में फ्री क्लासेस चल रही हैं वोकैबुलरी की, क्विज भी शुरू करेंगे अभी वहाँ पे, तो आप लोग जुड़े रहिए, क्लासेस देखते रहिए। स्पेशल क्लासेस है, फ्री क्लासेस अनअकैडमी प्लस पे होती हैं। और अगर मेरे पेड कोर्स में आप आना चाहते हैं तो कोई सिंगल इंग्लिश का पेड कोर्स नहीं होता, अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन है जिसमें आपको English, quants, reasoning, general awareness सारे टीचर्स मिलेंगे और सब्सक्रिप्शन लेके आप मेरी क्लासेस देख पाएंगे। आपको बैंक एग्जामिनेशन का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। अभी 25 तारीख से नए कोर्सेज शुरू हो रहे हैं, एक बेसिक लेवल का कोर्स शुरू हो रहा है, एक हाई लेवल का कोर्स शुरू हो रहा है। तो जब जब तक आपके पास अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन होगा तब तक आप मेरे सारे सेशंस देख पाएंगे, जितने भी मैंने पढ़ा दिए हैं, पढ़ा रहा हूँ या मैं पढ़ाऊँगा, सारे के सारी क्लासेस। तो आप सब्सक्राइब करके अनअकैडमी प्लस पे मेरे और बाकी एजुकेटर्स के सेशंस देख सकते हैं। कोई अलग अलग कोर्स आपको परचेज करने की ज़रूरत नहीं है, एक ही सब्सक्रिप्शन है, अनलिमिटेड एक्सेस है। आप ये रेफरल कोड यूज़ कर लीजिएगा, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी तो मेरे ख्याल से ट्वेंटी परसेंट का चल रहा है, तो प्राइस बेसिकली हाइक होने वाला है। तो आप लोग डेफिनेटली खुली बाहों से आपका स्वागत है, आइए और रेगुलर बेसिस पे तैयारी करेंगे अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आना चाहते हैं तो, ठीक है। जिसको लाइव सेशन चाहिए डेली बेसिस पे, जो चाहता है कि रेगुलर बेसिस पे मैं टीचर के साथ तैयारी करूं, प्रैक्टिस करूं, ठीक है। बाकी यूट्यूब जिंदाबाद है ही, चल ही रही हैं सेशंस, यहाँ पे भी आते रहेंगे। तो मुलाकात करते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना ध्यान रखिए। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, थैंक यू सो मच।